दोस्तों नमस्कार, मैं आपका भूपेंद्र नारायण सिंह आज हिमाचल प्रदेश के चुनाव से जुड़ी एक अहम खबर के साथ INC TV पर आपका स्वागत करता हूं। खबर की शुरुआत करते हैं श्रीमती priyanka gandhi के उस बयान से जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में भूचाल मचा हुआ है।
इसीलिए हम कहते हैं कि जो पहली कैबिनेट की मीटिंग होगी, पहली बार जब मंत्रिमंडल बैठेगा, तभी उसमें से आपके ओपीएस का निर्णय होगा कि आपको पुराना पेंशन वापस मिलेगा।
श्रीमती priyanka gandhi के इस बयान के बाद हिमाचल प्रदेश में चुनावी सरगर्मी तेज हो गई है। दरअसल कांग्रेस अपने शासनकाल वाले राजस्थान और छत्तीसगढ़ में वादे के मुताबिक पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल कर चुकी है। लिहाजा यहां हिमाचल प्रदेश पहाड़ के लोगों को भी लग रहा है कि कांग्रेस अपने वादे पर खरी उतरेगी। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी श्रीमती priyanka gandhi के इस बयान के बाद परेशान है कि पेंशन का मुद्दा उसके गले की फांस न बन जाए। दरअसल इस वक्त हिमाचल प्रदेश चुनाव में पेंशन एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है और चुनावी विश्लेषकों का मानना है कि चुनाव के नतीजों पर यह मुद्दा काफी बड़ा असर डाल सकता है। हिमाचल प्रदेश में पहले पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू थी, जिसके तहत पूर्व कर्मचारी को उसकी अंतिम वेतन की करीब आधी राशि पेंशन के तौर पर मिल जाती थी। इस राशि के साथ पूर्व कर्मचारियों को सम्मान के साथ जीवन जीने की सहूलियत होती थी। लेकिन जब एनडीए भाजपा सरकार सत्ता में आई तो उसने राज्य में नई पेंशन व्यवस्था बहाल कर दी। नई पेंशन व्यवस्था लागू करते समय पूर्व कर्मचारियों से वैसे ही वादे किए जिस तरह के वादे करने के लिए भारतीय जनता पार्टी बदनाम है, लेकिन जल्द ही उसकी असलियत उसी तरह सामने आ गई जैसे दूसरी फर्जी वादों की आई है। New pension scheme employees association के महासचिव भरत शर्मा इस बारे में बीबीसी को बताते हुए कहते हैं कि जब इस न्यू पेंशन स्कीम को लागू किया गया तो उसमें पहले तो यह कहा गया कि मल्टीनेशनल कंपनी की तरह आपको बहुत लाभ मिलेगा, लेकिन स्थिति तब सामने आई जब किसी को 800 रुपए तो किसी को 1500 रुपए की पेंशन मिलने लगी। पिछले साल हिमाचल प्रदेश शिक्षा विभाग से रिटायर हुए हरिदास ठाकुर बीबीसी से अपनी शिकायत दर्ज कराते हुए कहते हैं और वो कहते हैं कि मुझे सिर्फ 1301 रुपए प्रति महीना पेंशन मिलती है। यदि एक गैस सिलेंडर भी ले लिया तो पैसे खत्म हो जाते हैं। इसलिए सड़क के किनारे चाय बेचकर लोगों के जूठे बर्तन मांजकर गुजारा करना पड़ रहा है। हिमाचल प्रदेश राज्य के दूसरे पूर्व कर्मचारियों की भी कमोबेश यही हालत है। उन्होंने पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल करने के लिए आंदोलन से लेकर अनशन धरना तक दिया, लेकिन नतीजा सिफर रहा। अब कांग्रेस महासचिव श्रीमती priyanka gandhi के वादे के बाद उन कर्मचारियों में एक नई उम्मीद की एक नई लहर पैदा हुई है।
इसीलिए हम कहते हैं कि जो पहली कैबिनेट की मीटिंग होगी, पहली बार जब मंत्रिमंडल बैठेगा, तभी उसमें से आपके ओपीएस का निर्णय होगा कि आपको पुराना पेंशन वापस मिलेगा।
priyanka gandhi के वादे से हिली bjp अब कह रही है कि वो पेंशन व्यवस्था को नए सिरे से समीक्षा करेगी। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर इस बारे में फिल्मी अंदाज में डायलॉग मारते हुए कह रहे हैं कि modi है तो सब मुमकिन है, पुरानी पेंशन व्यवस्था भी मुमकिन है, लेकिन पहाड़ जयराम ठाकुर के इस आश्वासन पर पिघलने के लिए तैयार नहीं दिख रहा है। उसे कांग्रेस के उस पोस्टर पर ज्यादा यकीन हो रहा है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि कैबिनेट की पहली बैठक में पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल होगी। नमस्कार।